Hello everyone, welcome back to my new vlog. दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल खुर्रम व्लॉगर पर और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट खुर्रम व्लॉगर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में लेकर आया हूं एक बहुत बड़ी अपडेट और खुशखबरी उन सभी यात्रियों के लिए जो भी लोग terminal3 से फ़्लाइट ले रहे हैं या फिर फ़्लाइट लेके टर्मिनल 1 और 2 और 3 पर लैंड कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज का जो अपडेट है काफ़ी बड़ा होने वाला है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी इन्फॉर्मेशन और ऐसी अपडेट शायद जो अभी किसी चैनल पर आपको नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अगर आप बाय रोड कहीं भी ट्रैवल करेंगे अपनी कार, बाइक या बस से, तो आपने देखा होगा आज के टाइम में बहुत बड़े-बड़े एक्सप्रेसवे, हाईवे और बाईपास बना दिए गए हैं ताकि आपको जहां पर भी जाना हो आप तेज़ी के साथ उस जगह पहुंच पाएँ कम टाइम के अंदर। ऐसा ही कुछ कंस्ट्रक्शन हुआ है अभी terminal3 airport पर, जिससे कि फ़ायदा हुआ है उन सभी यात्रियों को जो भी terminal3, टर्मिनल 1 या टर्मिनल 2 पर फ्लाइट लेके आ रहे हैं या फिर फ्लाइट लेके यहाँ से कहीं के भी लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर एक ऐसा ही कंस्ट्रक्शन कर दिया गया है जीएमआर एयरपोर्ट अथॉरिटी की साइड से। ये आप सामने वीडियो में देख सकते हैं, ये इसको बोलते हैं ईस्टर्न Taxiway। अभी क्या है कि अगर कोई भी एयरक्राफ्ट terminal3 पर लैंड होता है तो इस ईस्टर्न Taxiway के ऊपर से बहुत तेज़ी के साथ जाते हुए टर्मिनल 1 या टर्मिनल 2 एयरक्राफ्ट जा सकता है, या अगर एयरक्राफ्ट टर्मिनल 1 या 2 पर लैंड हुआ है तो वो बहुत तेज़ी के साथ इस ईस्टर्न Taxiway के ऊपर से होते हुए terminal3 पर आ सकता है। इसी वीडियो में मैं आपको अभी पहले की क्या सिचुएशन होगा अभी आप ये देख सकते हैं वीडियो के अंदर। ये ईस्टर्न Taxiway बना दिया गया है। जैसा कि गाड़ियों के लिए फ्लाईओवर बनाया जाता है, वैसे ही अब इस ईस्टर्न Taxiway के ऊपर से आप कभी-कभार एयरक्राफ्ट जाते हुए देखेंगे और ये आपको तब दिखाई देगा जब आप terminal3 की तरफ जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको अब एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि इस ईस्टर्न Taxiway के बनाने से क्या फ़ायदा हुआ है। दोस्तों, ये जो रोड आप देख रहे हैं जो आपका terminal3 की तरफ जाते हैं, तो इसके राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों ही तरफ एयरपोर्ट का बहुत ही बड़ा एरिया है और बीच से कोई भी रास्ता नहीं था। तो पहले क्या इशू आता था, आपको अगर फ्लाइट ली होगी terminal3 पे फ्लाइट लैंड हुई है और टर्मिनल 1 डोमेस्टिक पे आपका एयरक्राफ्ट लगना होता था, क्योंकि जो भी क्लियरेंस मिलती है एटीसी से मिलती है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल बताता है कि आपको किस रनवे पे उतरना है। तो उस रनवे पे एयरक्राफ्ट उतरने के बाद आपको 20 से 25 मिनट लग जाते थे टर्मिनल में आने के लिए, जिसकी वजह से आपकी कनेक्टिंग फ्लाइट लेने में आपको बहुत दिक्कत आती थी और एयरपोर्ट से अगर कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग में जाना होता था तो आप लेट हो जाते थे। अब आप इस वीडियो में देखिएगा, मैं आपको एरियल व्यू दिखा रहा हूँ। ये terminal3 airport है और इसी के सामने बिल्कुल टर्मिनल 2 एयरपोर्ट है। इसके अंदर मैं पूरा एक्सप्लेन करके आपको इजीली बता दूंगा कि ये ईस्टर्न Taxiway का क्या फ़ायदा हुआ है। तो terminal3 और टर्मिनल 2 एयरपोर्ट एकदम सामने है और टर्मिनल 1 जो एयरपोर्ट है वो थोड़ा सा दूर है, जो छः से सात किलोमीटर दूर है टर्मिनल टू और terminal3 से। तो पहले क्या इशू आता था, अगर कोई भी फ़्लाइट एटीसी द्वारा बोला जाता था कि आपको रनवे वन पे उतरना है टर्मिनल वन की साइड, और वो इंटरनेशनल फ़्लाइट थी और टी थ्री अगर आना होता था तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाता था। ये तीन रनवे हैं, वन टू और थ्री, मैंने तीनों आपको दिखा दिया है। तो आपको जो इशू आता था वो मैं अब इस वीडियो में क्लियर करके आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। तो पहले क्या होता था, अगर कोई भी फ़्लाइट आपकी टर्मिनल वन पर लैंड हो जाती थी तो इस रनवे के ऊपर आती थी और उस एयरक्राफ्ट को पूरा घूम के terminal3 पर आने के लिए यहाँ आना होता था, जिसमें आराम से बीस से पंद्रह बीस मिनट लग जाते थे एयरक्राफ्ट को आके यहाँ पर लगने में। दूसरा क्या दिक्कत होता था, अगर फ़्लाइट आपकी इस रनवे पर उतरी है terminal3 के और उसको टर्मिनल टू या टर्मिनल वन जाना होता था तो भी यहाँ लैंड करने के बाद, क्लियरेंस के बाद काफ़ी टाइम लग जाता था टर्मिनल वन या टर्मिनल टू जाने में। क्योंकि दोस्तों ये ऐसा इसलिए होता था, अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इस मैप के अंदर जो भी terminal3 का रास्ता है वो आप देख पाएंगे, ये पूरा रास्ता है टर्मिनल वन जाने के लिए। तो पूरा घूम के एयरक्राफ्ट को terminal3 से होते हुए टर्मिनल टू या वन जाना होता था। और ये आप देख सकते हैं ये टर्मिनल वन का रास्ता है जो बाय रोड आप टर्मिनल वन पहुंचते हैं। तो इसमें पहले बहुत ज़्यादा दिक्कत आती थी और फ्लाइट के अंदर जो भी पैसेंजर होते थे उन्हें कनेक्टिंग फ़्लाइट लेने में या फिर बहुत जल्दी टर्मिनल में आने में प्रॉब्लम होती थी। अब ये आप देख लीजिएगा, ये ईस्टर्न Taxiway का कंस्ट्रक्शन हुआ है। अब इससे क्या हुआ है कि रोड के ऊपर से अब एयरक्राफ्ट बहुत तेज़ी के साथ terminal3 से टर्मिनल वन और टू जा सकता है। इसे आप बाईपास भी बोल सकते हैं। और टर्मिनल वन से टर्मिनल टू और terminal3 आ सकता है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से अब एयरक्राफ्ट मूव करके बहुत तेज़ी के साथ terminal3 आ जाता है। और सेम टर्मिनल टू से भी अगर रनवे पे उतरता है तो वहाँ से भी बहुत तेज़ी के साथ एयरक्राफ्ट अब terminal3 आ जाता है। और सेम ऐसा ही अब terminal3 पर अगर कोई एयरक्राफ्ट लैंड करता है रनवे पे तो वो यहाँ से घूम के सीधा टर्मिनल वन और टू निकल जाता है। तो इससे काफ़ी फ़ायदा हुआ है, लोगों का टाइम अब सेव हो गया है। और ये ऑपरेशन में है taxiway. इस वीडियो के अंदर मैं आपको अभी दिखा भी दूंगा, इसके ऊपर से एयरक्राफ्ट आ जा रहे हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ने ये जो ईस्टर्न Taxiway बनाया है, इससे काफ़ी फ़ायदा हुआ है यात्रियों को। तो ये बहुत ही अच्छा अपडेट है, अभी शायद आपको किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगा, आपको बता रहा हूँ। ये taxiway है जिसकी मैं बात बता रहा हूँ, एरियल व्यू से आप देख भी सकते हैं, एयर एक, एक एयरक्राफ्ट उसके ऊपर से होके जा भी रहा है। आपको अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।